गाइस आज हम टेक्सानमी की वीडियोस को कंटिन्यू करते हुए थ्री टाइप्स ऑफ क्लासिफिकेशन को हम uh, पढ़ेंगे। तो class classification are artificial classification, natural classification and phylogenetic classification. जो क्लासिफिकेशन है वो तीन टाइप्स की हैं। एक आपके पास है आर्टिफिशियल, एक है नेचुरल और एक है फाइलोजेनेटिक टाइप ऑफ क्लासिफिकेशन। हम पढ़ेंगे कि ये तीन तरह की जो क्लासिफिकेशन है इनको हम थोड़ा आगे डिफाइन करेंगे और थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। तो आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन, अगर हम आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन की बात करेंगे, it is based on one or many characteristics that can be observed. मैं आपको एग्जांपल दूंगा गाइस कि हमारे पास पास एक साइंटिस्ट आए जिनका नाम आपने पिछली वीडियो में सुना होगा, कैरोलस लीनियस। अगर आपने मेरा पहला वीडियो देखा होगा तो आपको पता चलेगा कि Carolus Linnaeus is known as the father of taxonomy. इनको क्यों टेक्सानमी का फादर माना जाता है? क्योंकि इन्होंने बाइनोमियल सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर दिया था, जिसकी वजह से इनको जो है वो फादर ऑफ टेक्सानमी माना जाता है। इन्होंने उस टाइम में जो प्लांट्स हैं उनकी 24 जो है क्लासेस बनाई। तमाम जो प्लांट्स थे उनकी 24 क्लासेस बनाई। पूरे जो प्लांट किंगडम है, जो आज प्लांट किंगडम है जिसमें ब्रायोफाइट्स हैं, टेरिडोफाइट्स हैं, जिम्नोज हैं, एंजोज हैं, तो इनमें ये सभी उसने जो है 24 क्लासेस में वो कैटेगराइज किए, ठीक है। लेकिन ये 24 क्लासेस उन्होंने बनाई किस लिहाज से? उन्होंने सेक्सुअल करेक्टर लिया, स्टेमन, स्टेमन के बेसिस पर जो है इन्होंने प्लांट्स को क्लासीफाई किया। डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्टेमन जो प्लांट्स में पाए जाते हैं उनकी बेसिस पर जो है लीनियस ने जो है 24 क्लासेस बनाई होल प्लांट किंगडम के। जितने भी प्लांट्स हैं यूनिवर्स में उस टाइम के जितने भी प्लांट्स थे उसने कैरोलस लीनियस ने क्या किया, स्टेमन की बेसिस पर उनको 24 क्लासेस में जो है उनको क्लासीफाई किया। इस सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन को हम कहते हैं आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन। इस क्लासिफिकेशन में क्या होता है, हम किसी एक कैरेक्टर की बुनियाद पर जो है वो प्लांट्स को या ऑर्गेनिजम्स को क्लासीफाई करते हैं। इसका एक और एग्जांपल आता है थियोफ्रेस्टस। थियोफ्रेस्टस का जो क्लासिफिकेशन है वो भी आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन पर बेस्ड था, ठीक है। अब आता है natural system of classification. Natural system it is based on the taxonomic characters like anatomical, biochemical, cytological, morphological and physiological characters. इन्होंने जो क्या है ऑन the whole जो है प्लांट्स को कैटेगराइज किया। देखिए जिस तरह से आ, इन्होंने देखा आ, कि जैसे ग्रासेस हैं, अगर एक ग्रास है और इन्होंने देखा कि दूसरा भी इसी तरह का दिखता हुआ है, इसकी मॉर्फोलॉजी जो है वो इसके सेम है, इसी तरह की है। बाद में इनकी लिमिटेशन आई कि ये जो है डिफरेंट फैमिलीज़ के मेंबर होते थे, लेकिन उन्होंने इसमें देखा कि अगर ये सिमिलर थे उस टाइम में, इन्होंने देखा कि अगर ये सिमिलर्स थे तो इनको एक क्लास में डाल दिया। जैसे एक भी ग्रास दिखता है और दूसरा भी ग्रास दिखता है तो इसको ग्रास फैमिली में रख दिया। एक ट्री दिखता है और दूसरा भी ट्री दिखता है और वो इस बिल्कुल सिमिलर टाइप के दिखते हैं तो उनको एक ही क्लास में डाल दिया। मीन्स अगर वो ट्री अगर आज उनकी डिफरेंट क्लास है लेकिन उस टाइम पर उन्होंने जो है उसको एक ही क्लास में डाल दिया। ठीक है, बाद में हमें पता चला ये जो है डिफरेंट जो है क्लासेस हैं, डिफरेंट फैमिलीज हैं प्लांट्स की, लेकिन उस टाइम पे इन जो साइंटिस्ट उस टाइम के थे उन्होंने जो है इसको एक ही क्लास में डाल दिया था। ठीक है, ये इसकी लिमिटेशन आई बाद में। इस सिस्टम में जो है डोमिनेंट जो वर्क किया है वो Bentham and Hooker system of classification है। बेंथम एंड हुकर जो थे, ये जो जो दो साइंटिस्ट थे, इन्होंने ये काफ़ी मशहूर टाइप ऑफ क्लासिफिकेशन है। ये मशहूर बहुत इंडिया में भी यही सिस्टम जो है ये लागू है, बेंथम और हुकर सिस्टम का classification. Bentham and Hooker system of classification है जो बेस्ड है वो नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन है। यानी कि अगर हम इसकी डेफिनेशन दोबारा से पढ़ेंगे, it is based on the taxonomic characters like anatomical, biochemical, cytological, morphological, physiological characters. इन्होंने सभी कैरेक्टर्स को जो है मद्देनजर रखकर इस इन प्लांट्स को जो है, प्लांट किंगडम को जो है वो क्लासीफाई किया। ठीक है, उसके बाद आता है हमारे पास फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन। ये फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन कब आया? जब चार्ल्स डार्विन ने 1859 में जो है थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन दिया और उन्होंने बताया जो आज के ऑर्गेनिजम्स हैं ये प्री एग्जिस्टिंग ऑर्गेनिज्म से जो है मॉडिफाई हो चुके हैं और मॉडिफाइड जो ऑर्गेनिज्म आज के हैं यही जो है मतलब इनका जो इनको जो इनके जो एंसेस्टर थे वो पीछे गुजर चुके हैं, वो दूसरी फॉर्म में थे और ये आज नई फॉर्म में जो है ओरिजिनेट हो चुके हैं। ये चार्ल्स डार्विन की जो थी थ्योरी थी, चार्ल्स डार्विन की थ्योरी थी थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन, ठीक है, 1859 में इन्होंने दी थी theory of evolution. Theory of evolution ये किसने दी थी? 1859 में चार्ल्स डार्विन ने दी थी थ्योरी। और इस थ्योरी में इन्होंने बताया कि जो आज के जीव हैं ये प्री एग्जिस्टिंग ऑर्गेनिज्म से आए हैं। ठीक है, it is based on genetic and phylogenetic relationship. तो जब ये 1859 के बाद जो क्लासिफिकेशन आई उन्होंने थोड़ा इसको भी मद्देनजर रख, रख दिया, जेनेटिक एंड फाइलोजेनेटिक जो है जो इवोल्यूशनरी बेसिस पर जो है इन्होंने क्लासीफाई किया ऑर्गेनिज्म को, रिलेशनशिप बिटवीन टैक्सोनॉमिक कैरेक्टर्स। इन्होंने क्या किया, इवोल्यूशन को मद्देनजर रखा, इवोल्यूशन को अपना बेस बनाया क्लासिफिकेशन के लिए। इसमें प्रोमिनेंट वर्क किया Engler Engler and Prantl system, Engler और पेरेंटल सिस्टम जो है ये डोमिनेंट है और इनने क्या है फाइलोजेनेटिक बेसिस पे क्लासीफाई किया, मींस इवोल्यूशनरी बेसिस पर क्लासीफाई किया ऑर्गेनिजम्स को। इसकी जो एक लिमिटेशन ये है कि इसको हम जो है बहुत मॉलिक्यूलर लेवल पर जाना पड़ेगा, तब जाकर हमें पता चलेगा कि ये देखो इन्होंने सबसे पहले इन्होंने क्या किया, इन्होंने देखा कि अगर एक प्लांट है जो नेचुरल सिस्टम में क्लासिफिकेशन उसकी जो डीमेरिट्स थे उन्होंने क्या किया था, उन्होंने सिर्फ मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स के बेसिस पर प्लांट्स को क्लासीफाई किया, लेकिन इन्होंने इंटरनली देखा, जेनेटिक बेसिस पर भी देखा कि ये प्लांट्स सेम हो सकते हैं, इनका डीएनए जो है ये सेम है या नहीं है, इनमें कितना डिफरेंस है, उस बेसिस पर इन्होंने प्लांट्स को क्लासीफाई किया। और हम इसको हम अगर मतलब एक, एक कंपैरिजन करें तो इसको हम ज़्यादा जो है मानते हैं, क्योंकि ये मॉलिक्यूलर लेवल पर इन्होंने डीएनए की भी स्टडीज़ की अगर हम देखेंगे, और उस बेसिस पर इन्होंने देखा कि इवोल्यूशनरी बेसिस पर इन्होंने प्लांट्स को क्लासीफाई किया। आज के लिए इतना ही गाइस।